नमस्कार आप सभी लोग का स्वागत है प्रिसा आईयस ऑन्लाइन और ओफलाइन क्लास में जैसा कि UPSC Foundation Classes में और NCRT Foundation इन दोनों में जोग्रोफी की सिंख्ला स्टार्ट हो चेगी जिसमें और इंडियन जोग्रोफी भी स्टार्ट हो चुकी है जिसमें इंडिया नेबर रूट हो चुका है इसके बाद हमने स्वाइल क्योंकि हमने कहा था यह इंपॉर्टेंट पार्ट है बीपीसी के लिए हम यह टार्गेट कर रहे हैं आने वाले जो तीन एक्जाम से बैक टू बै आते हैं स्वाइल और अग्रिकल्चर क्रॉप से कुष्चन आते हैं कि कौन सा राज इस असल के लिए कितने नंबर पर किस रैंग पर है यह अग्रिकल्चर डेटा आप उठा सकते हैं वहां से आप इंडिया एर्बुक से भी आप पढ़ सकते हैं साथे साथ एक्रामिक क्रॉप के लिए कौन सी मिटी उपजाओ मिटी होती है आपको पता है अब जब ब्लैक स्वाइल पर कुष्चन आ गया तो हमें यह भी पता होना चाहिए कि ब्लैक स्वाइल बनता कैसे है किस पैरेंट रॉक से बनता है और कौन सा मिनराल पाया जाता है उसके अंदर और किन फसलों के लिए ब्लैक स्वाइल उप्योगी होती है कि इसकी पिछली क्लास में अगर आप नहीं देखा तो आप जाके देख लिजेगा और हमारे एप को डाउनलोड कर लिजेगा वहां पर भी आपको लेक्चर मिल जाएंगे कि यूटूब चैनल भी सब्सक्राइब कर लि कि आप करनेट कर पाऊ जो मेरे जो बच्चे हमारी पिछली वीडियो को नहीं देख पाएं तो वहलका सा जिस्ट मैं आपको दे रहा हूं करने के लिए पिपीटीं कवर हुआ था जिसमें हमने आपको orieल लेइंजılar के बारे में बतायाओ कि किवह व्य होते हैं इसके आपको समझाया था उसके बाद हम ने स्वाइल कैसे बनता है composition of soil स्वाइल का मैंने आपको बता था स्वाइल जो है वह दो चीजों से मिलके बनता है एक तो और पैरेंट प्रॉक और पैरेंट रॉक जिस चट्टान से बनी होती है और और अपका डेद डीके है plant और human animal यह सारे चीज़ें आते हैं जो कि soil को कि न्यूटेंट इंडरिच बनाने में काम आते हैं जिस जो स्वाइल में दो तरह के न्यूटेंट पाएज आते हैं यह सब आपको इसी डेड़ डीके और और नेचर से मिलता है आपने पढ़ा होगा दो तरह की साइकल होती है कार्बन साइकल और नेटरोजन साइकल से सौइल अपने फटिलिटी को कैसे इनहेंस करता है एक माइक्रोगनिजम होता है बक्तिरिया पाया जाता है राइबोजम जो कि लुग्मेस प्लांट मात्ति दलहन वाले ओधों में पाया जाता है वो नेचर में या और में जो प्रेजेट नैटरोजन सक करता इसको साल्ट में करता है नाइट्रेट के सौल्ट में फिर उसको यूज़ करता है कि इस तरहीं तो हम आपको चर्शा कर चुके हैं उसक कप अर्थक्र॥र हो गया विंड हो गया हैवाICO क्राशोय होताई कि पूर एक कर के समझाए था वॏडरिंग क्या होता है ए रोजन क्या होता है और डिपोजाइशन क्या होता है पिर यह मैंने आपको बता दूँगा वह अभी आएगा फिर चैनल बैदरिंग में आपको अलमुनियम कारबुनेट का बता था किस तरह से अलमुनियम कारबुनियम और कारबुनेट में टूड़ता है एक प्रोपर्टी समझाने की कोसिस की थी प्रीवेस क्लास में मैंने आपको समझाया था कि स्वाइल फार्मेशन में जो अलग-अलग एजेंट्स होते हैं उनके द्वारा जो स्वाइल डिपोजित होता है उनका नाम पढ़ता है जैसे जलोड मिट्टी जो भारत में सबसे ज्यादा पाए जाने वाले मिट्टी है लगबग 43 से 45 परशेंट इरिया भारत में जलोड मिट्टी जो है पाय जाती है जलोड मिट्टी में पुरानी नई होती है और यह फिर सक का बांगर कमकर तराई को चलिए बता देता हूं यहां पर हिमालया से निकली लिगियों के लिए कौन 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 सी नदियां इंपॉर्टेंट इंप्रम्इट सेक्शन में बताईएगा ब्रमापुत्र इंडस इक महानदी कावरी कष्णा बताईएगा यह आपका काम है आपको पर रहे हैं अब कितना पड़ पार रहे हैं ठीक को हम लोग से थोड़ा से यहां पे यह तार। यहां पे आपका फिर यह जो जीघा यहां पे आपका डेल टा ट्रवल त्राई रिज़न स्वाइल में यहाँ서 on क्योंकि पेबल काफी बड़े बड़े होते हैं तो यह थो जाती है इसे लिए लोग इनको कहते हैं आप पे नदियां चोरी हो गई जाती हैं पूपर से स्टोन देखेगा नीचे से नदियां बहा रही होती है तो कि वे ठीक है तराई तराई रिजन जहां पर आपका फर्टिलीटी ज्यादा यह रिजन माली जी आपका हो गया तराई हो गया ठीक है यह आपका भाबर यह आपका बांगर तराई बांगर ठीक है और यह वैली नुमा जो इस्ट्रक्चर बनता है इसको हम लोग कहते हैं खादर कि यह थोड़ा साब को दिखा दूंगा यह एंसी आटी में दिया हुआ है एंसी आटी की सब्सक्राइब करें चलूंगा इस इस लेक्चर की खासियत यह है कि हमंसी आटी को ही साथ में मैप करते वे चलने ताकि आपको अलग से दूसरा टाइम आपको एंसी आटी कि लिए ना देना पड़े जे गुए यह मेरा विश्वास है और मेरे सब्सक्राइब सार्टीसे इसकी कोई चिंता अपना करें जोग्राफी कैसे पढ़ना है मेरे से बहतर आपको को यह नहीं सब जबर es कोई तुरूटी हो तो आप जरूर मुझे बताईएगा और क्योंकि अध्यापक हमेशा एक छात्र ही रहता है मेरा यह मानना है कि अध्यापक को कभी यह नहीं सोचना चाहिए किसको सब कुछ आता है जिस दिन वो यह सोच लिया तो घमंड तो रावन का भी नहीं रहा तो हम है तो एक इंसान है ना देवी है ना देवतां है नदानों भी नहीं है असुर होते तो भी एक अपनी मासक्ति होती है तो हम सीख रहे हैं अगर पढ़ाने पर टूर्टी होती है तो आप जरूर मुझे बताइएगा और हम हर वो लेक्च्छर में हम इसको अच्छा करने की प फैक्टर होते हैं जो मिट्टी यानि स्वाइल के फॉर्मिशन में उत्तरदाई यानि की डिस्पॉंसिबल होते हैं मैंने बोला था क्लाइमेट और्गनिजम मतलब फॉरेस्ट ग्लास्रें माइक्रोब जूसक अंदर पाया जाते हैं पैरंट रॉक जिससे बनता है जैसे ब्ल सब्सक्राइब जाता है तो कोई भी पेड़ा पॉधा नहीं बस इतना ही फटलिटी से लेन देना होता है मैंने आपको अलवलाइल सुरू कर दिया था यह पूरा जिस्ट है कौन-कौन से क्रॉप होते हैं याद रखिया क्रॉप के लिए पूछे जाता है यहीं से अपने पढ़ाई को क्यारी करना है ठीक है तो यहीं से हम आपको ब्लैक सोयल यह तो जिस्ट था मैं आपको समझाने क है ब्लैक स्वाइल को रैगूर भी बोलते है और बैसाल्टिक रॉट के तोटने से बनता है करके स्प्रेट में पाया जाता है निकले गये सौल्ट होता सॉल्ट उससे बनता यह प्लैट उहां पे प्लैक्ट बाठाता है जैसे कि महारास्ट्रा तीके महारास्ट्रा मध्य बदेस गूजरात की कुछ इच्छों पे जगाहों पे बेसल्टिक इनि ब्लैक्ट स्वाइल पाया जाता है भारत का 15 पर्षेंट एडिया ब्लैक्स से बना होता है या आपसे सवाल पूछा गया था फ तो यहां से सवाल पुछा गया था, color of black soil due to, किसकी वज़ा से होता है, तो titanium, parous, magnetite compound से पाए, ठीक है, क्रॉप के लिए बात करें, crop in a black soil, तो mainly यह cotton के लिए famous है, बट इसमें tobacco, sunflower, millet, और millet इसमें news में था, अभी सरने current affair अपका बनाय वे था, year of international year, millet बनाय गया दिल्ली में, तो millet के लिए उगाया जाता है, ठीक है, NCRT पे आते हैं, क्योंकि मैंने आप से कहा था, कि हम NCRT map कराते हैं, चलेंगे आपके यह रहां NCRT, तो देखेंगे थोड़ा सा अलवलाइल सोयल के बारें पढ़ लेते हैं, क्योंकि छूट ना जाए, तो आपको ऐसा ना लगे कोची छूट रही है, तो NCRT के करा हम बात करें, तो देखें, आप लिखा हुगा है कि अलॉवलाइल सोयल कंसिस्ट वॉइरियस प्रपोर्शन वूफ सैंड, शैट और क्ले, पिटी के कमपोजिशन भी यही बोले जाते हैं, कि मिटी के कमपोजिशन के बात करें, तो सैंड, सिल्ट और क्ले, इन इस पिरामीड़ विल हैप यू इन इयुवर मेंस अंसर राइटिंगं है यह पिरामिड आप अपने मेंक अंसर रायटिंग में यूज कर सकते हैं बहुत हाइप हाइघ्य के इंपॉर्टेंट उड़ा ? कि आप यह पर रिखेılar सेंड ! यहां पर लिखेगा पूस अपने आपने लें 100 यह सब रूखेर अपने आ पंट नहीं परशंट है यह भी 100 परशंट यह भी 100 परशंट और तो यह भी हन्डेश्म के अगरहम क्लेग का सैंड और स्लीट का तक 33 परसंट इसका और थे सिस पर्शंट इसकाब थे साय तो जिस मिट्टी का नीडमाशन होता है absence कहला थी है लूमीस विद ऑफलते है इसको लुमी जल नो कि मिट्टी में अगरहम हम बात करें composition की बात करें तो यह व्रीट सबसे ज़्यादा मातरा में खाया जाता है अलग अलग मतलब करें यह नहीं बनाने के लिए जो वान मीने और सबसे ज्यादा होती है सबसे ज्यादा होती है pump ति सद्ट आपको याद होना चाहिए कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो एलुवेल इसमिए पाए जाने वाले मिनरल्स का सवाल पुछा था कि क्या क्या पाया जाते हैं तो एलिवेल सोयल में पाए जाता है लाइं को पॉटास पसफोरस यह सारी चीज़ें जो है पाई जाती है किसमें यह पूछा जाता है जलोड मिट्टी में पाया जाता है बोलते हैं यहां देखें बांगर लिखा भी था यह देखिये रहा बांगर यह आपका ओल्ड एलोल को बोलते हैं और खादर हम नियु एलोल स्टोन पाई जाते हैं तो कार्बोनेट के आपके चुना पथर कह सकते हैं पेबल स्टोन पाई जाते हैं याद रखेगा इस बात को ठीक है इसके बाद कंकर कहते हैं कंकुर पाई जाते हैं इस हैस मोर फाइन पार्टिकल और मोर फटाल देन बांगर अल्वाइल स्टोन और होल और वाइली फटाइल मुस्ली इस सोयल कंटेंड एडिकवेट पॉश्चन पॉटास देखिए मैं अभी थोड़ दें पताया था मिनरल तो सवाल पुछ लिए जाए कि इनमे से कौन सा एसीड पाया जाता है सवाल अगर आ गया तो आपको याद ना चीए फॉस्फोरीक एसीड पाया जाता है अगर बात करें कि स्क्रॉप के लिए ऑडियल है तो फिर से सब आखिए मैं काईबर क्यों बता रहा हूँ ताकि कि आपको याद हो जाए बास समझे मल्टिपल टाइम बताने का बस इतना है कि अगर आप सुन रहे हैं तो आपके दिमाख में जाके छप जाए इसके बाद आपको ना पढ़ना पड़े बस इतना ही मेरा मकसद है इसलिए मैं कई बार एक ही बात को रिपीट करके आपको समझा आपको आपको पड़ा रहा था कि ब्लैक स्वाइल जो था ब्लैक इन कलर का होता है और इसको लोग रैगूर स्वाइल भी कहते हैं यह आपके लिए बहुत इंप्टेंट पार्ट बन सकता है कि रैगूर स्वाइल किस मिट्टी को रैगूर स्वाइल होता है किस के लिए it is believed that climatic condition along with the parent rock material art the important factor for the formation of black soil.This type of soil is typically Chaan Trebth Bassal it spread over the north सब्सक्राइब बात करें अच्छा यह नदी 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 आ गया नदी आगया नदी आगया तैर लेते हैं कौन सी नदियां काली मिट्टी या बलेक सोयल को बनता है बहुत इंपोर्टन गोदावरी पुष्णा अ है अब देके ब्लेक सोयल चिपचिप होती है मतलब क्लेइ मिल्टी होते हैं जिसे घाड़ा बनता है चिपची पानी उसमें कैसा चिपचे वह सब्सक्राइब कि चाहिए नहीं है चिपचिप अब देखें आप लोगारा बनते हुए या वह दिवाली में जो दिया बनता है उस को स्टोर कर लेता है तो टीज आर वेल नोन फॉर टेयर वेल नोन फॉर देर फीर स्टी टो होल्ड मुइस्ट्रे पीकए घोलम उस्ट्रे करिया थे साथ हम बात करें आपसे सवाल यह भी पुछा जाएगा कि black soil में कौन सा कि black soil में कौन सा मिनरल पाए जाता है वह है calcium carbonate magnesium potassium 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 carbonate magnesium potassium potassium carbonate पोटास यह लिख लिजेगा यह सर्व मिनरल्स है ब्लैक स्वाइल में पाए जाते हैं चीक है अगर बात करें भारत रिक राजियों में ब्लैक स्वाइल पाए जा आता है गुरान एन जगहोंencias पे ब्लैक स्वाइल पाया जाता है अगरं बात करें कॉटन राइस शूगर केन की खेती के लिए पाया जाबता है कि बस समझेंगा कि समझेंगा कि ब्लैक स्वाइल की बात करें तो मैंने बताया कि वाटर होल्डिंग कैपिसिटी ज्यादा होता है मिनरल मैंने बता दिया और जब बारिस जब मतलब सुखा आता है पानी क्योंकि देखो यहां पर ना वाटर कैपेलरीज होती पानी को सोकती नीचे तरफ तो जब सुखा का समय आता है तो पानी एवापरेट हो जाता और पानी एवापरेट होने के वज़े से आपने देखा होगा इस तरह कि यहां पर दिखा हुआ है ऐसे क्रैक्स बन जाते हैं अगर आप न्यूस फॉलो करते होंगे तो किसान ऐसी ही मिट्टी पैसे सर पर हाथ तरह करके बैठे होते हैं और जो सुसाइट का वगरा वगरा होता है वह यही मिट्टी है आप देखें पड़ जाते हैं ब्लैक सॉयल में जब धूप मतलब जो मैं जून का जो समय होता वाटर इवापरेट हो जाता है अब पानी के इवापरेशन के वज़े से इसमें क्रैक पाया जाता है 10% इसमें अलूमीना पाया जाता है देखिए मैंने बाकी तो बता दिए इन जनरल मैं वैसे बता रहा हूं दस पर नौ से दस परसंट आइरन ऑक्साइड पाया जाता है यह डिटा है तो आपको याद रखना होगा मैंने लिख रखे हुए थे तो इसमें मैगनीजियमं के ऑक्साइड पाया जाते हैं तो मैगनीजियम के ऑक्साइड पाया जाते कि और इसमें नाइट्रोजन और आपके सकते हैं टोटल च्फ है। 15-16 परसेंट भी का जाता है। 16% टोटल एरिया का 16 जो है च्छेतरफल भारक का काली मिटिया नि ब्लेक स्वन से पाए जाता है लगवग 5.656 लाख स्क्वाईर किलो मिटर का एडिया पाया जाता है काली मिटिया का ठीक है इसी को मैं मैंने क्या का था मैं कैसे पढ़ाऊंगा mapping कराऊंगा तो यह 9 का mapping था किसी मैप को मैं करते हुए मैं आपको अच्छा क्रॉप बता दे बैक साइल के लिए तो कॉटर मैं ने बताए दिया इसमें राइस सुगर केन यहां पर जो है उगाई जाती है है चलिए हम ब्रेक लेते हैं ठीक है ब्लैक स्वाइल हो चुका है अब इसके बाद आपका बाकी जो स्वाइल लेटराइट स्वाइल थोड़ दिर में मिलते हैं पांच मिट की ब्रेक के साथ बने रहिएगा तब तक ध्यान रखें प्रिसाइस एप डाउनलोड करिए इस्टे